दोस्तों क्या आप जानते हैं उट की पलकों में कितनी परते होती हैं? जी हाँ, उट अकेला ऐसा प्राडी है जिसे रेगिस्तान का जहाज कहा जाता है या विसेशड इस पर पूरी तरह से सटीक बैठता भी है क्योंकि प्राकर्ट ने इसकी सरीर की बनावट कुछ इस तरह के विसेशड गुडों के साथ की है इसकी वज़ा से आप मरुस्तल की गर्मी धूब रेतीली हवाओं के बीच जराभी सहज़ता से अपनी आत्रा जारी रखता है उट रेकिस्तान में सफर करते हुए तेज हवाओं के साथ उड़ती हुई रेत के बीच अपनी रा आफानी से देख फके इसके लिए इसकी बड़ी बड़ी काली आखों पर विसेश सुरच्छा इंतजाम मजूद होता है आखों के उपर इसकी जगां तीन तीन पलके होती है इन में से दो बाहरी पलकों पर घणी बराउनिया मुझूद रहती है उड़ती रेत या धूल के जो कर आखों तक कहुँचते हैं उड़े नेतर गोलक या आई बाल से पोच कर हटाने का काम करने के लिए एक तीफरी पलक भी होती है इसको समय के एक नियमित अंतर पर जपकाते रहने का काम ओट के सरीर की अनेची क्रियाओ का ही एक भाग होता है ये भी ठीक उसी तरह कारे करती है जैसे मानों में पलकों की इकलोती जोड़ी तो है ना ये बहुत ही मज़ेदार फैक्ट अगर आपको ये हमारे वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्क्राइब जरूर कर लें तो मिलते हैं किसी नेस्ट वीडियो में तब कर के लिए जय हैं दूबंदे मातरम